आठ सीट पर बीजेपी की जीत हो गई है बड़ी कबर इस वक्त यूपी राज्यसभा से जुड़ी हुई टस्में से आठ पर बीजेपी की जीत हो गई है दो पर समाजवादी पार्टी की जीत है तो यूपी की आठ सीटों पर नतीजे आए जो बीजेपी के कैंडिडेट आठों सीटें यहाँ पर जो आठ सीटें वो भारतिय जन्ता पार्टी ने जीत लिए दस सीटें थी और उसमें से आठ सीटों पर भारतिय जन्ता पार्टी का कबज़ा हुआ है दो सीट पर समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी जीते हैं समाजवादी पार्टी के एक और भारतिय इंता पार्टी ने जिस तरीके से समाजवादी पार्टी के विधायकों का वोट हासिल किया, उसने कही ने कही भारतिय इंता पार्टी की जो जीत थी उसको बड़ा आसान बना दिया। बिल्कुल तो यूपी में 10 राज्यसभा सीटों को लेकर पूरी तरह से साफ हो गई है 8 सीटों पर BJP कैंडिडेट ने जीत हासिल की 8 कैंडिडेट ही BJP ने उतारा था वहीं समाजवादी पार्टी ने 3 कैंडिडेट को उतारा था जिनमें से 1 किहार हुई है समाजवादी पार्टी के दो कैंडिडेट ने जीत हासल की है राजसभा चुनाओं में तीसरा कैंडिडेट पूर्व ब्यूरोक्रेट आलोक रंजन उनकी हार तो बड़ी खबर न्यूज 18 इस वक्त आपको दे रहा है यूपी के 10 राजसभा सीटों को लेकर अब नतीजे सामने आ चुके हैं बीजेपी के सभी 8 उमिदवारों ने जीत हासल की है समाजवादी पार्टी के 7 विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की इसी के साथ राज़ा भाईया के 2 विधायक जिन्होंने NDA कैंडिडेट के समर्थन में वोटकास्ट किया जिसकी वज़े से बीजेपी के 8 उमिदवारों ने उतारा था चुना मैदान में और उन्हें जीत मिलके जिसके बाद आब नारे बाजी भी देखने और सुनने को मिल रही है तो ये हम आपने बड़ी ख़बार यूपी के अंदर आज जिस सभाज चुनाव को लेकार जिस तरीके से वोटिंग होनी थी वोटिंग हुई और उसके बाद जब का रिसल्ट सामने आए हैं तो 10 सीटों में 8 सीटों पर भारती जनता पार्टी का कबज़ा हुआ है 2 सीटों पर समाजवादी पार्टी ने जीत हासिल की है समाजवादी पार्टी के एक प्रतियाशी कोहार का सामना करना पड़ा है और ये तस्वीरें इस वक्त हम दिखा रहे हैं विधान परेशद विधान सभा के बाहर से जहां पर वोटों की गिनती चल रही थी है हमारे सहीवी राजी वहां पर मौजूद है उन्होंने कहा था कि आप बढ़ाई दीजे हम बढ़ाई इस विकार कर रहे हैं क्योंकि जीत तो हमारी तह है राजीव इस वक्त हमारे साथ बने हुए लखनों से बिल्कुल राजीव क्या ब्रेट ग्राउंड जीरो से और किस तरीके का उत्साव आप पर आप देख रहे हैं अद्दिकी इस वक्ते राजी सभाचुनाओ की मद्गाना पूरी हो चुकी है और बीजेपी के सभी आठों उमीदुवार जीत गए है इस दोरां समाजवादी पार्टी से जया बचन और राजी लाज सुमन की जीत हुई है तीसरे उमीदुवार आलोक रंजन राजी सभाचुनाओ थार चुके हैं देख चकते हैं जिसके बाद इस ऐलान के बाद यहाँ पर जो तमाम समर्थक है वो इस बाद जास मानाते हुए नजर आ रहा है और जो मतगाला अस्तल से जो आने पदा दिकारी है वो भी आप देख रहे हैं कि विट्री साइन दिखाकर यहाँ पर इस बाद का अलान करते हुए नजर आ रहे हैं यहाँ पर हमारे साथ कुग्रोग मजूद है अरे बहुत अच्छा लगा है आज एक बार फिर उत्तर पर्जेस में भार्टी जनता पार्टी की लहार है और यह जीत तै करता है कि आने वाला दो हजार चौवीस का स्क्लाव भूरा भाज का मय होगा और भी पच्चियों का सूबणा एक बार फिर साफ होगा आप देख सकते हैं कि चुनावा धिकारी जेपियस राठा और इस वक्त जो बीजेपी के एजेंट थे जो काहिए उंटिक असल पर मौजूद थे वो इस वक्त विक्त्री साइन दिखाते हुए यह एलान कर रहे हैं यह बता रहे हैं कि बीजेपी के सभी आठों उमीदवार जी चुके हैं और समाजवादी पार्टी को एक करारा जटका लगा है इस दोरान तीसरे उमीदवार आलोक रंजल की हार हुई है और इस दोरान आप देख चकते हैं कि तमाम जो राजे सभा शांशद निर्वाचित हुए हैं उनके समर्था किस वक्त नीचे जस्र बढाते हुए नजर आ रहा हैं कि यहां पर जो तमाम पदादिकारी हैं वो मौझूद हैं उनके बात करने के हम कोसिस करेंगे और जाने के यहां पर कैसा लग रहा है कैसा बड़ाई हर्च का विचा है हम सब प्रिजवासियों के लिए हमारे नेता चौजी तेरी विट से अभी अभी इस खबर में लिए हम को जीत चुके हैं हम बहुत हर्च में हैं और देखिए यह आठ शीट आट इंटू टू आट इंटू टैन कर लिए असी के असी जीट लोग सबहे हम जीतने वाले हैं और अभी तो ली एम लाई है आगे और लाई है आगास देखिए अभी केबल आठ ज़न आठ लोग परती जनता पार्टी के सिर्श नेटों आट जीतने और नियत की जीतने विकास और ब्राषट की जीतने और यह आपने देखा कि यह तमाम यहां पर सबर्तक हैं उनमें खासा उसा देखने को मिलना है क्योंकि एक बड़ी जीत हैं दो जाजार चौनाओं से पहले यहां पर जनता पार्टी को राजी सबा चुनाओं में एक बड़ी जीत मिली आदेशक्ते हैं कि जो विजाई सांसद है उनके स्वागत के लिए यहां पर लोग भूल और माला लेकर पहुंच चुके हैं कि वो जैसे ही आपसे कुछ ही दर बाद अधिकारी गोशना होगी जीत की वो उन सब्सक्राइब करने के लिए पूल और मालाओं के साथ बीचे पहुंचे हैं और लगातार उनके समर्थन में नारे बाजी करते हुए ज़र आ रहा है कहां से आए हैं सब्सक्राइब कर दा लिए घंग की जीत है उनके भारत को बिकसित भारत बनाने के लक्ष की जीत है और यह उनके विकास और ब्रासत वाले सिद्दान्त की जीता और भारतिंता पार्टी की नेता और नियत की जीता और भारतिंता पार्टी की अभी तो यह लड़ाई है आगे बहुत बड़ी अगड़ाई है माने सर लगातार बने हुए राजीव वहाँ पर मौझूद समर्थकों से बाचीत भी कर रहे हैं जो अलग-अलग कैंडिट्स के समर्थन हमने यहाँ पर आई हुए है राजीव हमने देखा आरपिन सिंग के समर्थन में जो लोग पहुंचे वे कानपुर से जो मतुरा से बिकारी घोष्वा की जाएगी और उसके बाद बीजेपी के जो तमाब सीर से नेता हैं चाहे वो बीजेपी के प्रदेश सद्देश हो या फिर जो आन्डे मंतरी हैं वो यहाँ पर पहुंचेंगे वो इस सभी उवीद्वारों को लेकर यहां से निकलेंगे उसे पहले पार्टी के आठो प्रतियासी जीतेंगे। विजय यात्रा जो राजसभा से जारी हुई है वो लोकसभा और लोकसभा के बाद विधानसभा विधानसभा के बाद लोकसभा के बाद पिर विधानसभा चलती नहीं है यह अंगी कहसकते हैं कि जो आप लोग से पहले से जीत आज शो कुनी तड़ी के समॉसी तवर से जो हम लोग मान रहे थे वह परणाम आज सामने आया है इसपर हम सुष्षी जाहिर करते हैं सभी कारकृताओं को पधाई देते हैं सबी माननी विधायकों को बधाई देते हैं, पार्टी के संपूर जो पदादीकारी गण हैं उनको बधाई देते हैं और जो प्रत्यासी जीते हैं, सांसत बन गए हैं अब राज सबाके, उन सब को भी बधाई दें, आज कांग्रेश सबपा की यही आदत हो गई, अगर सबाद ने अपनी पाटी को एक जूट रखने में विफल रही है, तो यह सबाक की कम्यां नहीं पा रहे हैं अपने विधायकों को संभाल नहीं पा रहे हैं और इसके कारण इनकी पराजय हुई है और भारती जंद्वाटी कि यह इतिहासिक जीत है इसके लिए हर्दी बदाएं प्रसाद बोरिकों आप सुन रहे थे राजीव मरसाथ बनेगों राजीव क्या अपचारिक तोर पर अभी ऐलान किया जाएगा क्या मीडिया को जहनकारी दी जाएगी इस परणाम के बारे में अब अम्तिम परणाम की परतिक्षा में हैं हम लोग अब को यदिकरत परणाम अभी नहीं आया है लेकिन हम लोगों ने हमारी पार्टी ने सभी अपने सहयोगी दलों के साथ बढ़कर बातचीत करके आठोप परतियासी गोशित किये हैं और जो बिधान सभा का नंबर है संख्याबल है वो भारतियंता पार्टी एर एंडिये के पक्ष में है मुझे विश्वास है कि हम बड़े अंतर से आठोशीते प्रत्यम बरता के बोटों के आधार पर जीतेंगे और निश्चित रूप से मैं सभी उन सभी अपने साथी सहयोगियों के लिए वह तब इनंदन करता हूं कि जिनोंने श्रित होकर हमारे सभी साथी सहयोगियों दलोने शंगडित होकर सभी लोगों से बातचीत करके भारतियंता पार्टी के पक्ष में मद्दान कराया सर समाजवादी पार्टी धांदली का रोप लगा रही है जुनाव में इसको के लिए क्या कुछ कहेंगे अब ये निश्चित रूप से मैं ये कहना चाहता हूँ कि लोक तंत्र के लिए ये सुब लक्षण नहीं है हम लोगों को जो लोगों ने जनादेश दिया है जो विश्वास ब्यक्त किया उसका सम्मान करना चाहिए मैंने पहले भी कहा कि बिधान सभा का गणित बिधान सभा का अंकर गणित बिधान सभा में नमबर समाजबादी पार्टी के पास नहीं थे और कहीं न कहीं वो चीजें पढ़नामों से भी प्रदसित होंगी जहां तक आक्षे बाला भी से है समाजबादी पार्टी का इस चरित रहा है कि जब हारेंगे तो संबेधानिक संस्थाओं पे अलेक्शन कमिशन पे पुलिस प परणाम है कि बिधान सभा में जहां पर काउंटिंग चल लएए वहां पर तमाम जो समर्थक है वो इस वक्ट रेबाजी करते हुए नजर आ रहा है कितनी खुछी है आप लोगों बहुत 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 बदा कुछी है बहुत ज्यादा खुछी है हमारे जो आठ प्रति बहुत बहुत से जीते हैं और आगरास हमारी नवीन जैन महाफ़र उद्वब इडासवा शानसत बन गया है जैसे कि आपने सुना कि लोग योगी मोधी की जो योजना है उनको स्रे दे रहा है है और यही कारण है कि पुछी हैं जो तमाम समाजवादी पार्टी की विधायक उनोंने क्रासोटिंग की है एक विधायक पूरु मंतरी गायर्क्री प्रजापति की पतनी जो है वो गे रूपства होकर कहीं न कहीं उन्होंने भी दूसरी तरीके से बीजेपी की बदत की है। इस वड़ित हमारे साथ तमां समर्तक हैं उन से बाग करेंगे कि आप देख रहे हैं यह वो तमान से मर्थक हैं जो अपने अपने उवी द्वार के स्वागत के लिए सम्मान के लिए हैं पहुँचे आठ शांशत जो हमारे भारतिनता पार्टी जीते हैं यह बात का प्रमान है कि 2024 में जीरो लगेगी और 80 के 80 सांशत उत्ता प्रदेश की जन्ता चुन करके भेजेगी दूसरी बात आगरा स कि नवीं जैनजी चुनाब झ differenti है इभारतिनता पार्टी के शीज ने थ्म लेट्रत ने एक आम कारण गर्ब करता को जिस तरह से िनिटापनाया है आगरा की थमाम संता हूं मोझूद है इस बात शुक्ति त्लद कूल म्हूजूनी को पार्टी है जो कार्यकरता को नेता बन लेकिन सपा बहुत ही ज़्यादा उनके उसगलों पर नहीं चली उनके इच्छा दी धर्म के प्रती वो राश्ट की पती उनके रहा दी वहावना दी भार्टी में आपने आपने सुना कि यह जो समर्थक हैं इनका मानना है कि समाजवादी पार्टी ने भी अपने धर्म और र